Hello students, welcome to my channel. आज हम फिर से class 6 का चैप्टर नंबर 9 पढ़ेंगे। इसमें हम 9.5 पढ़ेंगे Electric Conductors and Insulators। तो इससे पहले हमने इलेक्ट्रिक सेल पढ़ा है, इलेक्ट्रिक बल्ब पढ़ा है, इलेक्ट्रिक सर्किट पढ़ा है और इलेक्ट्रिक स्विच पढ़ा है। तो अब हम पढ़ेंगे Electric Conductors and Insulators। तो भाई Electric Conductors क्या होते हैं? जिनमें से electric current pass हो जाता है वो substances Electric Conductors होते हैं, और जिनमें से current pass नहीं होता है वो होते हैं Insulators. हमने इससे पहले जो भी एक्टिविटी की है जिसमें हमने इलेक्ट्रिक Circuits बनाई हैं उसमें हमने वायर्स यूज किए हैं और ये वायर्स मेटल के बने होते हैं। जो तार होती हैं वो मेटल की ही बनी होती है। सपोज जो तार है उसकी जगह हम कॉटन का थ्रेड लगा दें, धागा लगा देते हैं मेटल वायर की जगह, तो क्या सर्किट बन जाएगी? क्या उसमें, अ, करंट फ्लो होगा? Do you think that the bulb will light up in such a circuit? क्या आप सोचते हैं कि इसमें बल्ब जलेगा? नहीं, इनमें बल्ब, इससे बल्ब नहीं जलेगा। What materials can be used in electric circuit so that the current can pass through them? तो कौन सा ऐसा मटेरियल यूज करें जिनमें से current pass हो जाए? एक एक्टिविटी करते हैं, इससे आपको और समझ में आ जाएगा। हमें इस तरह से एक इलेक्ट्रिक सर्किट बना लेनी है और यहाँ से देखिए, यहाँ से ये तार टूटी हुई है। अब जहाँ, जहाँ पर ये जो तार टूटी हुई है, यहाँ से ये जो तार टूटी हुई है, यहाँ पर हम एक चाबी लगा देंगे। यहाँ पर ये लगा दी है चाबी। तो अब हम देखते हैं कि क्या बल्ब जलता है, तो ये बल्ब ग्लो होता है। लेकिन इस चाबी की जगह अगर हम कुछ और लगा देते हैं, जैसे लकड़ी का टुकड़ा लगा दें या थ्रेड लगा देते हैं, तो ये बल्ब नहीं जलेगा। ऐसा क्यों? You can now use this arrangement to test whether any given material allows current to pass through it not. क्योंकि जो चाबी है की है इसमें से electric current pass हो जाता है, electric current फ्लो होता है, लेकिन जो थ्रेड है उसमें से electric current pass नहीं होता है। तो अब हम कई तरह के ऐसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ मटेरियल्स लेंगे, जैसे कॉइन्स, सिक्के ले लेंगे, कॉर्क ले लेंगे, रबड़, glass, keys, pins, plastic scale, wooden block, aluminium foil, candle, sewing needle और थर्मोकोल और पेपर और पेंसिल, लेड। तो ये सब हम ले लेंगे। और जो ये फ्री एंड्स हैं, जो ये हैं यहाँ पर, जो ये फ्री एंड्स हैं, जैसे हमने इसमें चाबी लगाई है इनके बीच में, तो इसी तरह से यहाँ पर जैसे हम थर्मोकोल लगा के देखेंगे, या फिर ये जो चीज़ें ले रखी हैं जैसे कॉर्क लगा देंगे, या फिर कॉइन्स लगाएँगे, या रबड़ लगाएँगे, या ग्लास लगाएँगे, कीज लगाएँगे। तो इस तरह से हम ये सभी चीज़ें इन जो फ्री एंड्स हैं इनके बीच में लगाकर देखेंगे।
One by one bring the free ends to the wires of your tester contact with two ends of samples you have collected. तो इस तरह से हम वन बाय वन यहाँ पर लगा लगा कर देखेंगे। Make sure that the two wires do not touch each other while you are doing so. तो ये ध्यान रखेंगे जब हम इनके बीच में कुछ लगाएंगे तो ये वायर्स है ना, ये वायर्स ये आपस में टच ना करें, ये दूर दूर ही रहें, बस इन चीज़ों को टच करें जो चीज़ हमने इसके बीच में लगाई है। Does the bulb glow in each case? क्या हर एक केस में बल्ब ग्लो करता है, बल्ब जलता है? मेक अ टेबल। तो ये हमें एक टेबल बनानी है और इसमें हमें नोट करना है कि किस केस में बल्ब जलता है, किस में नहीं जलता है। तो जब हम दोनों एंड्स के बीच में की लगाते हैं तो की लगाते हैं तो बल्ब जल जाता है, Eraser लगाते हैं तो बल्ब नहीं जलता है, Scale लगाते हैं तो भी बल्ब नहीं जलता है, मैचस्टिक लगाते हैं तो बल्ब नहीं जलता है, ग्लास बैंगल लगाते हैं तो भी बल्ब नहीं जलता है और लोहे की कील लगाते हैं तो, तो बल्ब जल जाता है। तो ये क्यों होता है? क्योंकि जो की है वो मेटल की बनी है और Eraser जो रबड़ का बना है, Scale है वो प्लास्टिक का बना है, मैचस्टिक माचिस की जो तिल्ली है वो लकड़ी की बनी है, ग्लास बैंगल ग्लास का बना है और जो आयरन नेल है वो मेटल की बनी है। तो यहाँ पर हम नोट करेंगे जो चीज़ें मेटल की बनी हैं वो अगर इन दोनों एंड्स में हम लगाएंगे तो बल्ब जलता है और, और कुछ अगर लगाते हैं तो बल्ब नहीं जलता है। What do you find? The bulb does not glow when the free ends of the wire are in contact with some of the materials you have tested. This means that these materials do not allow the electric current to pass through them. इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो materials हैं, ये जो चीज़ें हैं, ये वाली, ये जो चीज़ें हैं, इनमें से करंट फ्लो नहीं हुआ है। This means that these materials do not allow the electric current to pass through them. उनमें से electric current pass नहीं होता है। On the other end, और दूसरी तरफ जो ये की है, एक तो ये और एक आयरन नेल, इसमें से करंट पास हो जाता है क्योंकि ये दोनों चीज़ की और आयरन नेल मेटल की बनी है। On the other hand, some materials allow electric current to pass through them, which is indicated by the glowing bulb, जिनसे कि बल्ब जल जाता है। Materials which allow electric current to pass through them are called conductors of electricity. तो ये नोट करने वाली बात है कि वे मटेरियल्स जिनमें से electric current पास हो जाता है उन्हें Conductors बोला जाता है। ये मैंने बिल्कुल शुरू में ही बताया था, Conductors of electricity बोला जाता है। और मटेरियल्स जिनमें से करंट पास नहीं होता है उन्हें Insulators बोला जाता है। And insulators do not allow electric current to pass through them. तो आप याद रखेंगे जिनमें से करंट पास हो जाता है उसे Conductors बोलते हैं और जिनमें से करंट पास नहीं होता है उन्हें Insulators बोलते हैं।
With the help of the table 9.1 name the materials that are conductors of electricity and also those which are insulators. तो ये Table 9.1 है, इसमें कौन से Conductors हैं? तो यहाँ पर देखिए ये जो की है ये कंडक्टर है और आयरन नेल कंडक्टर है और Eraser, Scale, मैचस्टिक और ग्लास बैंगल ये Insulators हैं, ये Insulators हैं और key and iron nail conductor है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे की एंड आयरन नेल और जो बच गए हैं जैसे ये लिख देंगे eraser, eraser, scale, matchstick and glass bangle, ये हैं Insulators. What do you conclude? तो कंक्लूजन निकलता है which materials are conductors and which are insulators. तो ये हमने कंक्लूड कर लिया कि जिनमें से करंट फ्लो होता है, जिनमें से करंट पास होता है वो Conductors होते हैं, जिनमें से करंट पास नहीं होता वो Insulators होते हैं। Recall the objects that we grouped as those having lustre. आप देखिए जो चाबी है, की है, उसमें भी चमक होती है और लोहे की कील जो होती है उसमें भी एक चमक होती है, वो भी साइनी होती है। की और लोहे की कील, इनमें भी चमक होती है। चैप्टर 2 में हमने ऐसे ऑब्जेक्ट्स इकट्ठे किए थे जिनमें चमक होती है, लस्टर होती है, चमक होती है। तो ये होते हैं Conductors, उनकी एक पहचान होती है, चमकीली चीज़ें होती हैं ये और, और करंट उनमें से पास हो जाता है, वे होते हैं Conductors. It now seems easy to understand why copper, aluminium and other metals are used to making wires. और इसीलिए अब आप समझ गए होंगे कि जो तार बनते हैं, जो बिजली के लिए जो तार बनते हैं, इलेक्ट्रिक वायर्स बनते हैं, वे या तो कॉपर के बनते हैं या एल्यूमिनियम के बनते हैं या किसी और मेटल के बनते हैं, जैसे लोहे के बनते हैं। क्योंकि जो मेटल्स होती हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ electricity होती हैं, इसीलिए जो भी वायर्स, जो भी तार बनाई जाती हैं वो मेटल्स की बनाई जाती हैं। Let us recall activity 4 in which we made an electric circuit. हमने एक इलेक्ट्रिक सर्किट बनाई थी विद अ स्विच, स्विच के साथ। फिगर 9.9 में ये हमने इलेक्ट्रिक सर्किट बनाई थी यहाँ पर। When the switch was in the open position, were the two drawing pins not connected with each other through the thermocol sheet. तो यहाँ पर देखिए, अगर यहाँ पर सेफ्टी पिन, इन जो ड्राइंग पिन्स हैं इनसे दूर है, ये दूर है, लेकिन ये जो थर्मोकोल है इन इसके टच में ये दोनों पिनें हैं, ये और ये दोनों पिनें, ये जो थर्मोकोल है इसके टच में है, लेकिन फिर भी बल्ब नहीं जलता है क्योंकि जो थर्मोकोल है वो इन दोनों के बीच में आता है और जो थर्मोकोल है वो इंसुलेटर है। अगर वो कंडक्टर होता तो ये जल जाता, तो इंसुलेटर है थर्मोकोल, इसलिए ये बल्ब नहीं जलता है। अगर इस थर्मोकोल की जगह अगर हम लोहे की कोई चीज़ ले लेते, ये थर्मोकोल की जगह कोई लोहे की चीज़ ले लेते, एल्यूमिनियम की शीट ले लेते या फॉइल पेपर ले लेते, तो फिर ये सर्किट है ये कंप्लीट हो जाती, पूरी हो जाती और ये बल्ब जलने लग जाता। जो थर्मोकोल है वो है इंसुलेटर ऑफ electricity.
But thermocol you may have found is an insulator. What about the air between the gap? जो पिन्स हैं ये दोनों, इनके बीच में एयर भी है। ये मान लीजिए सेफ्टी पिन है और इनके बीच में, इन दोनों के बीच में एयर भी है। तो एयर भी है लेकिन ये बल्ब ग्लो नहीं होता है, तो एयर भी एक इंसुलेटर है। तो हम लिखेंगे air is also an insulator of electricity. The bulb does not glow when there is only air in gap between the drawing pins in your switch. It means that air is also an insulator. तो याद रखेंगे एयर जो है वो इंसुलेटर है electricity की। Conductors and insulators are equally important for us. हमारे लिए Conductors भी उतने ही इम्पोर्टेंट हैं और Insulators भी उतने ही इम्पोर्टेंट हैं, क्योंकि जो दो पिने हैं उनके बीच में एयर तो हमेशा है, और अगर एयर कंडक्टर होती, एयर अगर कंडक्टर होती तो इनमें करंट फ्लो होता, और एयर तो चारों तरफ रहती है, अगर वो कंडक्टर होती तो उसमें करंट आ जाता और हमें भी करंट लग जाता और हम ज़िंदा नहीं रह पाते। तो इसलिए जो Conductors हैं वो और जो Insulators हैं वो भी हमारे लिए इतने ही इम्पोर्टेंट हैं। Switches, electrical plug, sockets are made of conductors. जो स्विच होते हैं वो, इलेक्ट्रिक प्लग्स होते हैं वो, और सॉकेट्स जो होते हैं वो Conductors के बने होते हैं, मतलब उनमें Conductors लगे होते हैं, लेकिन उनके ऊपर जो कवरिंग होती है वो रबड़ की या फिर प्लास्टिक की होती है, वो Insulators की बनी होती है। On the other hand, rubber and plastics are used for covering electric wires, plug tops, switches and other parts of electric appliance which people might touch. जिनको, जिन पर हमारा हाथ लग सकता है या हम उनसे टच हो सकते हैं, तो वो बने होते हैं Insulators के। तो Insulators भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। अगर Conductors हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, उनसे बिजली आती है, उनमें से करंट पास होता है, बल्ब जलता है, पंखे चलते हैं बिजली से, तो Conductors इम्पोर्टेंट है। लेकिन बिजली के करंट से, बिजली के शॉक से हमें बचाते हैं वो है Insulators. तो Insulators भी हमारे लिए उतने ही इम्पोर्टेंट है। कॉशन, ये सावधानी है। Your body is a conductor of electricity. हमारी बॉडी जो है, हमारा शरीर जो है वो कंडक्टर है electricity का, ये याद रखना है, electricity का कंडक्टर है। Therefore be careful when you handle an electric appliance. तो हमें ध्यान रखना चाहिए जब भी हम बिजली का कुछ काम करते हैं या बिजली का किसी भी सामान को टच करते हैं तो हमें ध्यान रखना चाहिए, सावधान रहना चाहिए कि हमें करंट ना लग जाए, क्योंकि हमारी बॉडी है वो बिजली का अच्छा कंडक्टर है, गुड कंडक्टर। यहाँ पर आपको कंडक्टर और Insulators के बीच में डिफरेंस पता लग गया होगा और ये टॉपिक भी आपको समझ आ गया होगा। तो यहाँ पर चैप्टर कंप्लीट होता है। इसके बाद आप क्वेश्चन आंसर्स अपनी नोटबुक में लिख लीजिए और जो भी क्वेश्चंस इस चैप्टर में बनते हैं उसको अच्छी तरह से याद कर लीजिए और एक एक नंबर के क्वेश्चंस भी इसमें से आ जाते हैं। तो ये चैप्टर अच्छी तरह से आप बार बार रीड करेंगे। तो यहाँ तक पूरा चैप्टर ख़त्म हो जाता है, Video भी ख़त्म होता है।
अगर आपको सभी टॉपिक समझ आए हैं please subscribe my channel, share to your friends and कुछ भी समझ नहीं आया है तो कमेंट लिखकर पूछ सकते हैं, मैं उसके लिए वीडियो बना दूंगी। तो यहाँ आपने वीडियो देखा, पूरा पाठ पढ़ा, तो इसके लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।